ओम शांति। 18 सितंबर 2021 की साकार मुरली से Homework. आज बाबा को साजन के संबंध से याद करेंगे। आज हमारा साजन हमें अलौकिक बनाने के लिए स्मृति दिला रहे हैं। एक बाबा ही सहारा है, ये सारा दिन याद रखें और हर कर्म त्रिकालदर्शी स्थिति में स्थित होकर के करेंगे तो अलौकिकता अपने आप आती जाएगी। Aaj ki Murli se धारणा के लिए दो पॉइंट लेंगे। अपनी अवस्था को एक रस बनाना है। दूसरा, मुक्ति जीवन मुक्ति का के लिए हमने पुरुषार्थ करना है, जो बाबा ने ज्ञान सुनाया है उसको जीवन में धारण करने का। तो अवस्था को एक रस बनाने के लिए आज अटेंशन देंगे श्रीमत के ऊपर, याद के ऊपर और अपने संकल्पों के ऊपर। आज सुबह से शाम तक हमारा हर संकल्प, बोल, कर्म श्रीमत परमान चल रहा है, इसकी चेकिंग करेंगे। दूसरा, याद करते रहना है, इसमें लगे रहना है। आज बाबा ने कहा अपने साथ प्रतिज्ञा करनी है, उठते बैठते चलते फिरते खाते भोजन बनाते बाबा की याद में रहेंगे, क्योंकि याद से ही सतोप्रधान बनते हैं, याद से ही हम विश्व के मालिक बनेंगे। कोई भी संकल्प वेस्ट और नेगेटिव ना आए, उसके लिए विधि बताई। बाबा ने कहा सवेरे सवेरे उठ, विचार सागर मंथन करो। तो इन विधियों के द्वारा आज हम अपनी अवस्था को एक रस बनाएंगे। दूसरा, मुक्ति जीवन मुक्ति के लिए धारणा जीवन में ज्ञान की करनी है, उसके लिए तीन बातों पर अटेंशन देंगे। स्वदर्शन चक्रधारी बनना है, लक्ष्य को स्मृति में रखना है और सर्विसेबल बनना है। स्वदर्शन चक्कर आज लक्ष्य रखेंगे, बारह बार घुमाएंगे, जिससे बुद्धि की लाइन क्लियर होती जाएगी और ज्ञान की जीवन में धारणा होती जाएगी। और लक्ष्य को स्मृति में रखेंगे, ये प्रिंस प्रिंसेस बनने का कॉलेज है, मैं भविष्य में क्या बनूंगा, अपने भविष्य स्वरूप को बार-बार इमर्ज करेंगे, संपूर्ण स्वरूप का चोला धारण करते रहेंगे तो वो विशेषताएं आती जाएंगी। मैं प्रिंस प्रिंसेस बनने जा रहा हूँ। तीसरा, सर्विसेबल बनने से ही जीवन मुक्ति में ऊंच पद मिलेगा। तो सर्विसेबल के लिए विधि बताई, चैरिटी बिगिंस एट होम, स्व स्व का कल्याण करना है, परिवार का कल्याण करना है, हम जिन्स का कल्याण करना है और बहुतों का कल्याण करना है। अगर हम धारणा स्वरूप होकर के सबका कल्याण करेंगे तब भविष्य में हमारा ऊंच पद होगा, क्योंकि बाबा धर्म के साथ साथ किंगडम की भी स्थापना कर रहे हैं। तो धारणा युक्त होंगे तो राजाई में ऊंच पद मिलेगा। इन बातों को Aaj ki Murli se हम धारणा में लेंगे। ओम शांति।